Hello guys, welcome back to Factual Info. Hope so everyone is fine. तो जो ये वीडियो है काफ़ी दिनों बाद बन रही है क्योंकि जो चैनल था आपका हमारा हैक हो गया था और 3 to 4 days लगे थे उसको रिट्रीव बैक करने में। बहुत मशक्क़त करनी पड़ी। मैं सोची थी पहले उसके ऊपर भी एक वीडियो बनाऊं ताकि ऐसा कभी किसी और को दिक्कत आए तो कम से कम वो स्टेप फॉलो करके पहुंच सकता है और अपने चैनल को वापस पा सकता है। लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा हमें राइट जो स्टेप्स हैं वो लेने पड़ते हैं और वो स्टेप्स के बारे में बहुत ही मुश्किल से पता चलता है। तभी काफ़ी लोग ऐसे होते हैं उनको 7 से 8-10 दिन लग जाते हैं और उसके बाद भी कभी-कभी किसी को नहीं मिलता है। लेकिन होपफुली मैंने थोड़े सही स्टेप्स फॉलो किए और 3 डेज़ के विदिन मुझे मिल गया। हालांकि बहुत ईमेल बाजी ये सब चीज़ें होती हैं। Finally we are back. तो ये वीडियो है आपकी प्रेजेंट जो एग्ज़ाम्स होने वाले हैं उसमें बेनिफिशियल होने के लिए, और ये Awards and honour हैं आपके 2023 के। तो इसमें ऑलमोस्ट सारे ही आपके जितने भी Awards हुए हैं सभी एक जगह पे मिल जाएंगे, तो काफ़ी हेल्पफुल है ये वीडियो। और जितने भी लेटेस्ट एग्ज़ाम्स आने वाले हैं उनके लिए स्पेशली, तो प्लीज़ इसको लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और नोट डाउन कर सकते हैं। नहीं तो आप जो मैं चैनल का लिंक दूंगी उसको ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पे इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। तो अगर कोई बाद में पढ़ने के लिए इनको पीडीएफ को सेव करके रखना चाहता है तो पीडीएफ भी मिल जाएगी। अदरवाइज़ अगर आप चैनल में भी 2x पे देखना चाहें, 1.5x पे देखना चाहें तो उसको भी देख सकते हैं। एटलीस्ट जो अगर आप ही आज का पेपर देखें जो भी निकला है, सॉरी नोटिफिकेशन निकला है, तो उसमें अलग से ही 10 मार्क्स का स्पोर्ट्स Awards इस तरीके का कॉलम भी दे रखा है जो अधिशासी अधिकारी का निकला है। तो सभी में आपके करंट तो आने ही हैं। आरओ वगैरह का एग्ज़ाम आएगा उसमें भी करंट आएगी। पीसीएस का भले अभी कुछ आसार नज़र नहीं आ रहे हैं कि इस साल होगा भी या नहीं होगा, लेकिन हमें अपनी प्रिपरेशन तो रखनी है। और इसके अलावा हमारे कोई और भी एग्ज़ाम्स तो सब में हमारे करंट का रोल तो है ही। तो I think ये बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका Awards and Honours के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। तो हमारे जो प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू हैं उनको ऑनर्ड हुआ है सूरीनाम का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड। प्रेसिडेंट को भी और स्पेशली हमारे प्राइम मिनिस्टर को इस साल 5 to 6 awards मिले हैं, बल्कि कल ही एक उन्हें मिला है जो अभी हम देखेंगे आगे जाके। तो इस लिस्ट में बहुत सारे जुड़ गए हैं इस बार पीएम को, और उनको नाम से किस पुकारा जाता है और वो कौन सी कंट्री ने दिया है, तो हमें काफ़ी इन्फॉर्मेशन है इस बार याद रखने के लिए, क्योंकि एक सिंगल पर्सन को ही 5 to 6 मिले हैं। ठीक है, तो प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू को कहाँ का मिला है? सूरीनाम का मिला है हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड, और उसका नाम क्या है? Grand Order of the Chain of the Yellow Star. ठीक है, सूरीनाम कहाँ है आपका ये आप देख पा रहे होंगे, this is South American country. फिर है नेक्स्ट हमारा Governor of the Year award. तो ये किसके द्वारा दिया गया है? ये सेंट्रल बैंकिंग Awards चल रहे थे। सेंट्रल बैंकिंग अवार्ड में एक कैटेगरी थी Governor of the Year award की, तो उसमें किसको मिला है? जो हमारे आरबीआई के गवर्नर हैं श्री शक्तिकांत दास जी, इनको मिला है और पीएम ने कॉन्ग्रेचुलेट किया है। ठीक है, तो कौन सा Governor of the Year award किसको मिला है? श्री शक्तिकांत दास जी को।
फिर है प्रिट्जकर आर्किटेक्चर प्राइज 23, प्रिट्जकर, तो ये जो है आपको मिला है डेविड चिपरफील्ड को। ये आप देख रहे होंगे डेविड चिपरफील्ड जी हैं ये। आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन किसमें? आर्किटेक्चर में, ठीक है, प्रिट्जकर आर्किटेक्चर प्राइज 23। फिर है इंटरनेशनल प्राइज इन स्टैटिस्टिक, तो ये जो है हमारे श्री सी राधाकृष्ण राव जी हैं और इनको मिला है स्टैटिस्टिक के कंट्रीब्यूशन के लिए, और इनको नोबेल प्राइज इन स्टैटिस्टिक भी मिल रखा है, ठीक है। अभी क्या मिला है इन्हें? इंटरनेशनल प्राइज इन स्टैटिस्टिक 23। फिर है आपका लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड, और ये किसको मिला है? ये आशा भोसले जी को मिला है और ये कंट्रीब्यूशन टू म्यूज़िक है। और आपको पता होगा कि पहला जो है लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड किसे मिला था 2022 में, तो ये मिला था पीएम नरेंद्र मोदी जी को। फिर है आपका चिल्ड्रंस चैम्पियन अवार्ड 23, और ये मिला है आपके जो तपोवन है, ये एक एनजीओ है असम का, ठीक है। किसके काम के लिए? For his accomplishment in industry, polity और एजुकेशन में इन्होंने एक अच्छा काम किया है, तो इनको मिला children champion award, children champion award. फिर है वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन अवार्ड, तो ये है आपके कश्मीर की आलिया मीर, तो इनको मिला है वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन अवार्ड 23। फिर आपका सार्क लिटरेरी प्राइज़ 2023, तो ये मिला है बांग बंधु शेख मुजीबुर रहमान। क्या मिला इन्हें? सार्क लिटरेरी प्राइज़ 2023। तो ये सारी कंट्रीज़ जो हैं इनमें से चूज़ किया जाता है, तो क्या है? बाग बंधु शेख मुजीबुर रहमान। फिर है एबल प्राइज़ 2023, तो ये मिला है लुइस कैफरेली को। I think आप लोग देख रहे होंगे कि ये काफ़ी ऐसे प्राइज़ हैं जो हमें नॉर्मली पढ़ने को नहीं आते हैं। हम जो है पद्मश्री, पद्म भूषण ये सब पढ़ते हैं और ये काफ़ी हद तक हम इग्नोर मार देते हैं, लेकिन एग्ज़ाम में कभी भी कुछ भी आ सकता है। तो हमें ओवरऑल जितने भी 23 में एग्ज़ाम हुए, Awards मिले हैं, सभी को एक नज़र देखते हुए चलना चाहिए, ताकि हमारी कॉन्शियस माइंड में बैठे रहे कि एटलीस्ट इस तरीके के प्राइज़ भी होते हैं और ये मिले भी हैं, ठीक है। तो एबल प्राइज़ किसको मिला है? लुइस कैफरेली को। और ये जो है इंटरनेशनल मैथमेटिक्स अवार्ड है, often considered to be equivalent to Nobel Prize for mathematics। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसको जो नोबेल प्राइज़ होता है मैथमेटिक्स के लिए उसके इक्विवेलेंट इसको माना जाता है, एबल प्राइज़ 2023। फिर है 95th Oscar award जो है, तो ऑस्कर के क्वेश्चन तो आते ही हैं, ऑस्कर के हो गए, नेशनल जो अवार्ड अभी मिले हैं कल परसों, तो सब इंपॉर्टेंट हैं। तो देखते हैं बेस्ट फिल्म किसको मिली थी, तो ऑस्कर में मिला था everything everywhere all at once, ये मूवी थी, इसको बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला था। फिर बेस्ट एक्ट्रेस थी मिशेल यो, तो मिशेल यो को बेस्ट एक्ट्रेस मिला था। और ये कौन सी मूवी के लिए? जिस मूवी को बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है उसी की हीरोइन को बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है। वहीं आप बेस्ट डायरेक्टर देखेंगे तो बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड भी सेम जो है उसी मूवी के डायरेक्टर को मिला है, डैनियल क्वेन एंड डेलियन शिनट, ठीक है। Everything everywhere all at once. Best actor का अवार्ड मिला है ब्रेंडन फ्रेजर को, और किसके लिए? ये मूवी थी the well.
फिर आप देखेंगे बेस्ट डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट, तो उसमें हमारी इंडिया की डॉक्यूमेंट्री थी एलिफेंट विस्पर। और आपको पता होगा कौन से नेशनल पार्क पे बनी है ये, मुद्दुमलाई जो हमारा नेशनल पार्क है तमिलनाडु में, वहाँ पे। और डायरेक्टर कौन थे? कार्तिकी गोंसाल्वेस थे। और कौन सी लैंग्वेज में बनी थी? तमिल में। वहीं जो बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग है ये नाटू नाटू है RR movie का, और जिसको कंपोज किया था एम एम कीरावनी। और ये काफ़ी एग्जाम्स में आ भी चुका है, कभी डायरेक्टली ये पूछा गया है कि कौन सा सॉन्ग था, फिर कौन सी मूवी का सॉन्ग था, फिर किसने कंपोज किया था, काफ़ी चीज़ें। और इसको पद्मश्री भी मिला है 2023 में, किन्हें? एम एम कीरावनी को। फिर जो लिरिक्स थे वो किसने लिखे थे? चंद्रा बोस ने लिखे थे। और बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग अवार्ड मिला है इसे गोल्डन ग्लोब में भी। दो अवार्ड मिले हैं आपके नाटू नाटू को, best original song at Golden Globes and आपके ऑस्कर में भी। फिर है मार्कोनी प्राइज़ 2023 किसको मिला है? तो जो एक कंप्यूटर साइंटिस्ट हैं हरि बालकृष्णन, इनको मिला है मार्कोनी प्राइज़ 2023 का। सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन किसके? फील्ड ऑफ कम्युनिकेशन और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, तो IT sector के उसमें इनका अच्छा योगदान रहा है। और इसको आप ये मान सकते हैं कि नोबेल प्राइज़ है किसके लिए? टेलीकम्युनिकेशन के लिए, उसके इक्विवेलेंट है ये नोबेल प्राइज़ फॉर टेलीकम्युनिकेशन। किसको मिला है? Computer scientist Hari Balakrishnan. फिर है फॉर्मर जो PM Manmohan Singh है, इनको मिला है लाइफ टाइम अचीवमेंट ऑनर। कहाँ से? यूके के द्वारा दिया गया है। तो यूके के द्वारा किसको मिला है life time achievement honour? PM Manmohan Singh को। फिर आपके यूनियन जो होम मिनिस्टर हैं अमित शाह, इन्होंने प्रेजेंट किया था प्रेसिडेंट को कलर 2023 टू हरियाणा पुलिस। तो जो ये आपकी एक्सेप्शनल सर्विसेज होती हैं, इसके टर्म्स में, इसके रिकग्निशन में एक अवार्ड दिया जाता है, इसको बोलते हैं प्रेसिडेंट कलर, ठीक है। तो ये किसको मिला है? ये मिला हरियाणा पुलिस को। फिर है सुभाष चंद्र बोस, तो आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2023 किसको मिला है? दो लोगों को मिला है, दो मतलब स्पेशली। तो एक है आपकी Orissa state disaster management authority, इसको मिला है, इन्होंने अच्छा मैनेज किया है आपके डिज़ास्टर के केस में। और एक आपके लुंगले फायर स्टेशन जो है मिज़ोरम का, इन्होंने आपदा में अच्छा कार्य किया है। कौन? उड़ीसा का स्टेट डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, और दूसरा लुंगले फायर स्टेशन कहाँ का? मिज़ोरम का। फिर है Aska police station of Orissa awarded as the best police station in India, ठीक है। तो बेस्ट पुलिस स्टेशन में जो है इंडिया के किसको मिला है? अस्का पुलिस स्टेशन कहाँ के? उड़ीसा का। और आपको ये भी पता होगा कि उत्तराखंड के भी एक पुलिस स्टेशन है, वहाँ उसको भी अवार्ड मिला है। तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा कौन है। बस इतना बता सकती हूँ, चंपावत डिस्ट्रिक्ट के जो है एक लोकेशन है, उसके पुलिस स्टेशन को बताइएगा ज़रूर कौन सी है। फिर है doctor Prabha Atre honoured with Pandit Hariprasad Chaurasia life time achievement award. तो आपके जो पंडित हरिप्रसाद चौरसिया ये किसके लिए फेमस थे? तो ये फ्लूट बजाते थे, बांसुरी। तो किनको डॉक्टर जो प्रभा अत्रे हैं इनको ऑनर दिया गया है कौन से अवार्ड से? Hariprasad Chaurasia life time achievement award. और ये क्या है? एक इंडियन क्लासिकल वोकलिस्ट हैं। और इनको किस लिए मिला? अचीवमेंट जो थी इनकी इंडिविजुअल, और इन्होंने अपने पूरे करियर में इस फील्ड में बहुत अच्छा काम किया है। ये हैं आपकी डॉक्टर प्रभा अत्रे।
फिर है UN Habitat World Habitat Award 2023 किसको मिला है? तो उड़ीसा को मिला है ये स्लम अपग्रेडिंग प्रोग्राम। इन्होंने क्या किया है, जो स्लम एरिया है उसको अपग्रेड किया है, उसके लिए अच्छे अच्छे ये लोग प्रोग्राम्स लेके आए हैं। तो ये जो है आप देख रहे होंगे winning the prestigious World Habitat Award for the second time, और ये जो है उड़ीसा को दूसरी बार मिल रहा है। तो फिर आप देखेंगे फेमिना मिस इंडिया कौन बनी है इस साल, तो ये नंदिनी गुप्ता है, कहाँ से हैं? ये राजस्थान से हैं ये। फिर आप देखेंगे Miss USA R'Bonney Gabriel win Miss Universe 2022। तो मिस यूनिवर्स 2022 का अवार्ड किसने जीता था? यूएसए की आर बॉनी गैब्रियल ने। 10। फिर सरस्वती सम्मान 2022 का किसको मिला है? तो ये तमिल की राइटर है शिवशंकरी, इनको मिला है आपका सरस्वती सम्मान, और किसके लिए? सूर्यवंशम के लिए। ये हैं आपकी श्री शिवशंकरी जी सरस्वती, इनको सम्मान मिला है किसके लिए? सूर्यवंशम के लिए। और फिर व्यास सम्मान मिला है ज्ञान चतुर्वेदी जी को, और किसके लिए? पागल खाना इन्होंने लिखा हुआ है ये एक बुक, और इसके लिए इनको अवार्ड मिला है। तो ये कुछ अवार्ड हैं जो हमारे प्राइम मिनिस्टर को मिले हैं रिसेंटली। आप देखेंगे तो ग्रीस का जो अवार्ड है Grand Cross of the Order of Honour इन्हें मिला है। और जो पीएम मोदी जो हैं वो फर्स्ट इंडियन प्राइम मिनिस्टर हैं जिनको ये अवार्ड मिला है, कौन सी कंट्री के थ्रू? ग्रीस के थ्रू। और इसका क्या नाम है ऑर्डर ऑफ ऑनर के लिए? Grand Cross of the Order of Honour. और ग्रीक की प्रेसिडेंट कौन है? कैटरीना। और ये जो आपका ग्रीस का क्या है? हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है, ठीक है, हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है। फिर आप देखेंगे पीएम मोदी को कन्फर्ड हुआ है फ्रांस का भी हाईएस्ट अवार्ड, जिसका नाम क्या है? Grand Cross of the Legion of Honour. और ये फ्रांस का आपका हाईएस्ट सिविलियन भी है और साथ में मिलिट्री ऑनर भी है, दोनों अवार्ड हैं ये हाईएस्ट लेवल का, सिविलियन और मिलिट्री, किसका? फ्रांस का। फिर है पीएम नरेंद्र मोदी जी को एक और मिला है इजिप्ट का भी हाईएस्ट ऑनर, इसको बोलते हैं ऑर्डर ऑफ the Nile. और आप देखेंगे कि नाइल जो रिवर है वो इजिप्ट के आसपास है, तो फिर उसी के बिहाफ में इन्होंने बना रखा है ऑर्डर ऑफ the Nile, थोड़ा इस तरीके से याद भी रखा जा सकता है, ठीक है। तो इजिप्ट का हाईएस्ट अवार्ड क्या है? Order of the Nile. फिर है पापा न्यू गिनिया का भी हाईएस्ट सिविलियन ऑर्डर, जिसका नाम है Grand Companion of the Order of Logohu, GCL। और तो ये पापा गिनिया का अवार्ड है हाईएस्ट। और ये आप देखेंगे जो है फिजी कंट्री का है और इसका नाम क्या है? कंपेनियन ऑफ the order, ठीक है। तो एक ये फिजी हो गया, एक आपका पापा न्यू गिनिया हो गया, एक ग्रीस हो गया, एक फ्रेंच हो गया, और एक हमने देखा था अभी इजिप्ट हो गया। तो ये काफ़ी सारी कंट्रीज़ हैं जिनका अभी प्रेसिडेंट को, हमारे प्राइम मिनिस्टर को रिसेंटली अवार्ड मिला है और उनका हाईएस्ट सिविलियन, किसी का हाईएस्ट मिलिट्री, किसी का टुगेदर, ऐसे करके ऑनर जो होते हैं हाईएस्ट उनको मिले हैं। तो याद रखने की कोशिश की जानी चाहिए और करना आप सभी लोग।
कंफ्यूज नहीं होना सब में। फिर जो महाराष्ट्र गवर्नमेंट है उसने उद्योग रत्न जो अवार्ड है 2023 का वो किसको दिया है? तो जो आपके एमिनिस्ट इंडस्ट्रियलिस्ट हैं कौन है? रतन टाटा जी, इनको मिला है आपका उद्योग रत्न अवार्ड 2023 का। और इनको फर्स्ट एवर उद्योग रत्न की जो अवार्ड मिला है और किसने दिया है? महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने। फिर है 7 ईयर ओल्ड एक इंडियन मोक्ष रॉय है, इस बच्चे का नाम है मोक्षा रॉय। तो इसको मिला है पॉइंट ऑफ लाइट अवार्ड। कहाँ से? यूके में मिला है इसको, यूके ने दिया है पॉइंट्स ऑफ लाइट। और इसका क्या, किस वजह से इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया इन्होंने? Combating the climate change. तो आजकल बच्चे बच्चे भी क्लाइमेट चेंज के लिए काफ़ी एक्टिव हैं, तो उसमें से एक हमारी इंडियन गर्ल है 7 साल की मोक्षा रॉय। फिर है जो राजेंद्र सिंह धत हैं, इनको मिला है पॉइंट्स ऑफ लाइट अवार्ड। अभी आपने देखा होगा एक लड़की को मिला है। तो ये जो काफ़ी एक्टिव रहते हैं किसी न किसी काम के लिए, कुछ अच्छा कर रहे होते हैं सोसाइटी के लिए, एनवायरनमेंट के लिए, उनके लिए अवार्ड होता है। तो उसमें एक राजेंद्र सिंह धत जो हैं उनको भी ये मिला है पॉइंट ऑफ लाइट अवार्ड। फिर आप देखेंगे पीएम जो है उनको कन्फर्म हुआ Lokmanya Tilak national award in Pune Maharashtra. ठीक है, कौन सा मिला है पीएम को? लोकमान्य तिलक नेशनल अवार्ड। और जो ये अवार्ड है ये कब शुरू हुआ था? ये आपका 1983 में शुरू हुआ था, बाय तिलक स्मारक मंदिर जो ट्रस्ट है उसने शुरू किया था। और ये अवार्ड जो होता है ये आपके 1 अगस्त को दिया जाता है, और जो कि डेथ एनिवर्सरी है किसकी? लोकमान्य तिलक जी की। और ये उसको देते हैं जो पर्सन जो होते हैं रिमार्केबल और एक्स्ट्राऑर्डिनरी कंट्रीब्यूशन देते हैं आपके नेशन की डेवलपमेंट में, प्रोग्रेस वगैरह में। ठीक है, तो किसको मिला इस बार का? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को। एलिफेंट फैमिली एनवायरमेंटल अवार्ड, कुछ अलग तरीके का है, किसी ने शायद ही सुना हो, एलिफेंट फैमिली एनवायरमेंटल अवार्ड। तो ये फिल्म मेकर जो है कार्तिकी गोंसाल्वेस, अभी आपने देखा था ये कौन सी डॉक्यूमेंट्री थी जिसको क्या मिला था? ऑस्कर अवार्ड मिला था। ठीक है, तो for best documentary short film थी एलिफेंट विस्पर। तो जो आपके किंग चार्ल्स थर्ड हैं और उनकी जो क्वीन है कैमिला, उन्होंने ये अवार्ड जो है प्रेजेंट किया है किसको? कार्तिकी गोंसाल्वेस जो कि फिल्म मेकर थे, डायरेक्टर थे ये। और कौन सी आपकी शॉर्ट फिल्म के लिए? The elephant whisper. और इसका नाम क्या रखा है? Elephant family environmental award. फिर है ग्रेट इमाइग्रेंट 2023। तो जो आपके अजय बांगा हैं ये आपके पद्मश्री अवार्डी हैं और ये आपके क्या है? प्रेसिडेंट ऑफ कहाँ के? वर्ल्ड बैंक के रिसेंटली बने हैं ये। और ये जो ऑनर है इंडिविजुअल है who have strengthened the United State of America through their contribution. ठीक है, तो यूएसए को मतलब कि बाहर से कहीं से आए हैं आप और यूएसए में रह के यूएसए को जो है मजबूती दी है आपने और ज़्यादा स्ट्रेंथ दिया है, तो उन लोगों को मिलता है। तो अजय बांगा जैसे कि इंडियन है ये, तो ये इमाइग्रेंट हो गए, मतलब कि वहाँ आके रहने लगे यूएसए में और यूएसए के लिए उन्होंने काफ़ी कॉन्ट्रीब्यूशन दिया, तो ये अवार्ड उनको मिला है। ठीक है, फिर है ग्लोबल इंडियन आइकन ऑफ 2023। तो ये जो बॉक्सर मैरी कॉम है और यूके इंडिया पार्टनरशिप के लिए इनको अवार्ड मिला है, तो ग्लोबल इंडियन आइकन है ये 2023 की।
फिर आपका स्कॉच अवार्ड, तो ये आपकी स्टेट ऑफ गवर्नेंस जो होती है India in 2047 in gold category, तो किसको मिला है स्कॉच? पहली बात तो क्या नाम है इसका, स्कॉच अवार्ड है। और कौन सी कैटेगरी है ये, स्टेट ऑफ गवर्नेंस इंडिया 2047। तो ये किसको मिला है? तो ये जम्मू एंड कश्मीर जो है उसका आपका रूरल लाइवलीहुड मिशन जो है ना, JKRLM, उसको मिला है स्कॉच अवार्ड। और ये किस लिए मिलता है? ये जो आउटस्टैंडिंग एफर्ट्स होते हैं लोगों के, जो है जो सेल्फ हेल्प ग्रुप होते हैं वहाँ के, वो जो आउटस्टैंडिंग एफर्ट डालते हैं लोगों को अवेयर करने के लिए, मार्केटिंग एवेन्यूज़ के बारे में बताने के लिए, या फिर कुछ नया काम करने के लिए, स्पेशली आपके SSG जो होते हैं वो, और ये यूनियन टेरिटरी जो है उसके लिए होता है। फिर है इंटरनेशनल एनी अवार्ड 2023, तो जो आपके थलप्पिल प्रदीप हैं, थलप्पिल प्रदीप जी, ये प्रोफेसर हैं आपके department of chemistry from the IIT Madras. तो इनको मिला है ये साइंटिफिक रिसर्च और एनर्जी एंड एनवायरनमेंट के लिए इंटरनेशनल एनी अवार्ड के नाम से, तो याद रखिएगा थलप्पिल प्रदीप जी। फिर आपके जो नेशनल फिल्म अवार्ड हैं जो रिसेंटली मिले हैं, तो इसको याद रखिएगा। जो बेस्ट फीचर फिल्म कौन है, रॉकेटरी। और जो बेस्ट हिंदी फिल्म है, हिंदी फिल्म में मिली है सरदार उधम जो मूवी है उसको, और फीचर फिल्म में मिली है रॉकेटरी। बेस्ट डायरेक्टर है आपके निखिल महाजन गोदावरी मूवी के लिए। और बेस्ट पॉपुलर फिल्म जो है जिसने होलसम एंटरटेनमेंट प्रोवाइड किया है, ये RRR है। और नरगिस दत्त अवार्ड जो होता है best film on national integration, जो आपके राष्ट्रीय इंटीग्रेट करना है मतलब जोड़ने के लिए, तो ये कश्मीर फाइल जो है इसको मिला है। और बेस्ट एक्टर जो है अल्लू अर्जुन जो है पुष्पा मूवी के लिए उनको मिला है। और बेस्ट एक्ट्रेस जो है दो लोगों को मिला है, आलिया भट्ट को गंगूबाई के लिए और कृति सेनन को मिमी के लिए। फिर इंटरनेशनल जो बुकर प्राइज़ है वो है आपके बल्गेरियन जो राइटर हैं Georgi Gospodinov and translator Angela Rodel, तो दो लोग जो हैं उनको मिला है, ठीक है। और किसके लिए, ये जो कॉमिक लिखी थी इन्होंने, डार्क कॉमिक थी, नॉवल थी इनकी, टाइम शेल्टर, तो कौन है, बल्गेरियन राइटर जॉर्जी गॉस्पिडोव, और ये दूसरी आपकी ट्रांसलेटर एंजेला रॉडल। फिर है गांधी पीस प्राइज़ जो होता है 2021 का, वो किसको मिला है, तो ये जो आपकी गोरखपुर की गीता प्रेस है उसको मिला है, ये गीता प्रेस गोरखपुर और गांधी पीस प्राइज़ 2021। फिर थोड़े से और इंटरनेशनल Awards देख लेते हैं, जैसे कि बाफ्टा, तो आपके बाफ्टा अवार्ड जो है 76 नंबर का था ये, और ये ब्रिटिश अकादमी फिल्म Awards के तौर पे माना जाता है। तो बेस्ट फिल्म क्या कौन सी है, all quiet on the western front, all quiet on the western front जो मूवी है इसको मिला आपका बाफ्टा अवार्ड।
और 2022 का यूनेस्को पीस प्राइज़ जो है तो वो एंजेला मार्केल जो हैं, इनका नाम काफ़ी सुना होगा आपने, तो इनको मिला है एंजेला मार्केल, जिसको यूनेस्को का पीस प्राइज़ मिला है 2022 का। और किस लिए? इनके एफर्ट्स थे रेफ्यूजीज़ को welcome करने के लिए। फिर आपका ग्रैमी अवार्ड 2023 ये म्यूज़िक में मिलता है। तो रिकी केज जो है ये म्यूजिशियन है, इनको जो है तीसरी बार ग्रैमी अवार्ड मिला है। और इनकी एल्बम कौन सी है? डिवाइन टाइड्स, इसके लिए। और इनके जो साथ सहयोगी हैं उनको भी मिला है, उनका नाम है स्टुअर्ट कोपलैंड। ठीक है, दो लोगों को मिला है ये आपके Grammy award 2023। Ricky Kej wins his third Grammy, ठीक है, तीसरी बार मिला इन्हें। फिर आप देखेंगे बाफ्टा, जिसका पूरा नाम क्या है? British Academy of Films and Television Arts, और ये अवार्ड मिला है आपके मीरा सियाल। तो इनको मिला है outstanding and exceptional contribution to film, games और टेलीविजन। ठीक है, ये मिला है इनको। कौन सा मिला? फेलोशिप अवार्ड मिला है। कहाँ पे मिला है? लंदन में ऑर्गेनाइज हुआ था बाफ्टा ये। फिर 57वां आपका ज्ञानपीठ अवार्ड किसको मिला है? तो 57 ज्ञानपीठ अवार्ड मिला है दामोदर मौजो, और एक शॉर्ट स्टोरी राइटर हैं ये, नॉवलिस्ट भी हैं, क्रिटिक्स भी हैं, स्क्रिप्ट राइटर भी हैं, और कौन सी भाषा में लिखते हैं? कोंकणी, और इनको मिला है। और ये इंडिया का जो है हाईएस्ट लिटरेरी ऑनर होता है ज्ञानपीठ अवार्ड। फिर यूनेस्को का वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम प्राइज़ जो है 2023, ये आप देखेंगे 3 लोग हैं इनको मिला है। और 3 इम्प्रिजन्ड ईरानियन फीमेल जर्नलिस्ट हैं ये, ठीक है, इम्प्रिजन्ड। और क्या नाम है इनका? नीलोफर हमीदी और इलाहा मोहम्मदी और एक है नरगिस मोहम्मदी। तो थोड़ा याद रखिएगा, दी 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 करके 3 लोग हैं पीछे, मतलब दी दी लग रहा है तीनों के। और ये UNESCO world press freedom prize 2023 है। फिर आपका भारत रत्न जो डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड है, तो योगी जो आदित्यनाथ जी हैं सीएम ऑफ उत्तर प्रदेश, इनको मिला है for creating a fear free UP। तो आप देख रहे होंगे आजकल यूपी में थोड़ा कम हमें फेयर देखने को मिलता है, डर थोड़ा कम हो गया है जो पहले हुआ करता था यूपी के नाम से। तो इस अचीवमेंट के लिए इनको योगी आदित्यनाथ जी को भारत रत्न मिला है डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड 2023। फिर है पुलित्जर प्राइज़, ये भी आप देखेंगे तो जो जर्नलिज्म के उसमें मिलता है, हाईएस्ट अवार्ड है ये। तो एसोसिएटेड प्रेस जो कि एक American not for profit news agency है, क्या नाम है इसका? एसोसिएटेड प्रेस, ठीक है। तो इसको मिला है जर्नलिज्म में पुलित्जर प्राइज़ 2023। और इसका काम क्या है? ये जो है पब्लिक सर्विस कैटेगरी में आती है। फिर आपके इस साल कुछ और क्या अचीवमेंट्स हैं, इसमें ये आपके कुछ Awards होते हैं। पद्म विभूषण 6 मिले हैं, पद्म भूषण 9 मिले हैं इस बार, पद्मश्री जो है वो 91 मिले हैं। तो टोटल हमें कितने मिले हैं इस बार? 106 पद्म Awards मिले हैं। और इसके लिए एक अलग कैटेगरी है या फिर आप लोगों ने प्रिपेयर भी कर रखा होगा। तो ऑल this is कि अभी तक जो लेटेस्ट हम देखें कल तक जितने भी Awards मिले हैं ये सारे के सारे इसमें मौजूद हैं, तो आप इसको रिवाइज़ कर सकते हैं। Thanks for watching the video, और अच्छी लगे तो कमेंट्स में बताइएगा।